षष्ठ परिच्छेद। सर्वभूतस्थमात्मानं सर्वभूतानि चात्मनि ईक्षते योगयुक्तात्मा सर्वत्र समदर्शनः। गीता छः उनतीस। तृतीय दर्शन, नरेन्द्रनाथ, भवनाथ, मास्टर। मास्टर तब बराहनगर में बहिन के घर में थे। ठाकुर श्री ramakrishna के दर्शन करने के समय से सर्वक्षण उनका ही चिंतन करते। सर्वदा ही जैसे वही आनंदमय मूर्ति देख रहे हैं और उनकी वही अमृतमय कथा सुन रहे हैं। विचार करने लगे, दरिद्र ब्राह्मण ने किस प्रकार यह सारा गंभीर तत्व अनुसंधान किया है और जाना है, और इतने सहज में ये समस्त बातें समझाते हुए तो उन्होंने अब तक किसी को भी नहीं देखा। कब उनके पास जाएंगे तथा फिर उनके दर्शन करेंगे, यही बात रात दिन सोचते हैं। देखते ही देखते रविवार पाँच मार्च आ गई। बराहनगर के नेपाल बाबू के संग तीन या चार बजे वे दक्षिणेश्वर के उद्यान में आ पहुंचे। देखा उसी पूर्व परिचित कमरे में ठाकुर श्री ramakrishna छोटे तख्त पोश के ऊपर बैठे हैं। वहां पर कमरा भर लोग हैं। रविवार को अवकाश मिला है, इसीलिए भक्तगण दर्शन करने आए हैं। अभी तक मास्टर के साथ किसी का भी आलाप नहीं हुआ। उन्होंने सभा में एक तरफ आसन ग्रहण किया। देखा भक्तों के संग सहास्य वदन ठाकुर बातें कर रहे हैं। एक उन्नीस वर्ष के वयस्क युवक को लक्ष्य करके और उनकी ओर देखकर ठाकुर जाने कितने आनंदित होकर अनेक बातें कह रहे हैं। लड़के का नाम नरेंद्र है, कॉलेज में पढ़ते हैं और साधारण ब्राह्म समाज में यातायात करते हैं। बातें सब तेज परिपूर्ण है, चक्षु दोनों उज्जवल, भक्त चेहरा। मास्टर ने अनुमान से समझ लिया कि बातें विषयासक्त गृही व्यक्ति के संबंध में हो रही है, जो केवल ईश्वर ईश्वर करता है, धर्म धर्म करता है, उसकी सब लोग निंदा करते हैं और संसार में कितने ही दुष्ट लोग होते हैं, उनके संग किस प्रकार व्यवहार करना उचित है, ऐसी ही सब बातें हो रही हैं। श्री ramakrishna नरेंद्र के प्रति, नरेंद्र तू क्या कहता है? गृहस्थी लोग कितना कुछ ही बोलते हैं, किंतु देख, हाथी जब चल रहा होता है, पीछे पीछे कितने ही जानवर कितनी तरह से चित्कार करते रहते हैं, किंतु हाथी मुड़कर भी नहीं देखता। यदि कोई तेरी निंदा करे तो तू मन में क्या समझेगा? नरेंद्र, मैं समझूंगा कुत्ते भौ भौ कर रहे हैं। श्री ramakrishna सहास्य, ना रे, इतनी दूर नहीं। सबका हास्य।
ईश्वर सर्वभूतों में है, तो भी भले लोगों के संग में मेल मिलाप चलता है, मंदे लोगों के निकट रहते हुए फासला रखना चाहिए। बाघ के भीतर भी नारायण है, इसीलिए बाघ का आलिंगन नहीं चलता। सबका हास्य। यदि कहो बाघ तो नारायण है, तो फिर क्यों भागूं? उसका उत्तर है, जो कहते हैं भाग जाओ, वे भी तो नारायण हैं, उनकी बात क्यों ना सुनूं? एक कहानी सुनो। किसी एक वन में एक साधु रहते थे। उनके बहुत से शिष्य थे। उन्होंने एक दिन शिष्यों को उपदेश दिया कि सर्वभूतों में नारायण है, यही जानकर सबको नमस्कार करोगे। एक दिन एक शिष्य होम के लिए लकड़ी लेने वन में गया। तब एक शोर होने लगा, जो कोई कहीं भी है भागो, एक पागल हाथी आ रहा है। सभी भाग गए, किंतु शिष्य नहीं भागा। वह समझता है कि हाथी में भी तो नारायण है, फिर मैं क्यों भागूं? यह सोचकर वह खड़ा रहा। नमस्कार करके स्तव स्तुति करने लगा। इधर महावत चित्कार करके कहता है, भागो भागो। वह शिष्य फिर भी नहीं हिला। अंत में वही हाथी सूंड से उठाकर उसको एक किनारे पटक कर चला गया। शिष्य क्षत विक्षत हो बेहोश पड़ा रहा। यह संवाद पाकर गुरु और अन्य शिष्य उसे उठाकर आश्रम में ले आए और औषध देने लगे। कुछ देर पश्चात होश आने पर उससे किसी ने पूछा, हाथी आ रहा है, सुनकर भी तुम क्यों नहीं हटे? उसने उत्तर दिया, गुरुदेव ने जो मुझसे कह दिया था, नारायण ही मनुष्य, जीव जंतु सब कुछ होकर रह रहे हैं, तभी तो मैं हाथी नारायण आ रहे हैं देखकर वहां से हटा नहीं। गुरु ने तब कहा, बेटा हाँ, हाथी नारायण तो आ ही रहे थे, निश्चय यह सत्य है, किंतु बेटा महावत नारायण ने तुम्हें मना किया था। यदि सभी नारायण हैं तब तो उसकी बात पर विश्वास क्यों नहीं किया? महावत नारायण की बात भी सुननी चाहिए। सबका हास्य। शास्त्र में है, आपो नारायणः, जल नारायण। किंतु कोई जल तो ठाकुर सेवा में लगता है और फिर कोई जल कुल्ला, हाथ मुंह धोने में, बर्तन मांजने, कपड़े धोने में ही केवल चलता है, किंतु आहार या ठाकुर सेवा में नहीं चलता। उसी प्रकार साधु असाधु, भक्त अभक्त, सबके ही हृदय में नारायण है, किंतु असाधु, अभक्त, दुष्ट लोगों के संग व्यवहार नहीं चलता, मेल मिलाप नहीं चलता। किसी के साथ केवल मुख का आलाप पर्यंत ही चलता है और किसी के संग वह भी नहीं चलता। वैसे लोगों से कुछ अंतर पर ही रहना चाहिए। एक जनभक्त, महाशय, दुष्ट व्यक्ति यदि अनिष्ट करने आता है अथवा अनिष्ट करता है तो फिर क्या चुप रहना उचित है? श्री ramakrishna, लोगों के साथ वास करने के लिए, दुष्ट लोगों के हाथ से अपनी रक्षा करने के लिए थोड़ा सा तमोगुण भी दिखाना प्रयोजनीय है। किंतु वह अनिष्ट करेगा समझकर उल्टे उसका अनिष्ट करना उचित नहीं। एक मैदान में एक चरवाहा गाय चराया करता था। उसी मैदान में एक भयानक विषैला सांप था। सभी उस सांप के भय से अत्यंत सावधान रहते थे। एक दिन एक ब्रह्मचारी उसी मैदान के मार्ग से आ रहा था। चरवाहों ने दौड़कर कहा, ठाकुर महाशय, उस तरफ से मत जाएं, उधर एक भयानक विषाक्त सांप रहता है। ब्रह्मचारी ने कहा, बेटा, वहां होने दो, मुझे उससे कोई भय नहीं है, मैं मंत्र जानता हूं। यह बात कहकर ब्रह्मचारी उसी ओर चल दिया। भय से कोई भी चरवाहा उसके संग नहीं गया। इधर वही सांप फन उठाकर दौड़ता हुआ आने लगा, किंतु निकट आते न आते ब्रह्मचारी ने ज्यों ही एक विशेष मंत्र पढ़ा, त्यों ही वह सांप तो केचुए की भांति पैरों के पास पड़ गया। ब्रह्मचारी ने कहा, ओ रे, तू क्यों दूसरों की हिंसा करता हुआ घूम रहा है? आ, तुझे मंत्र दूं। इस मंत्र के जपने पर तेरी भगवान में भक्ति होगी, भगवान लाभ होगा और हिंसा प्रवृत्ति नहीं रहेगी। यह कहकर उसने सांप को मंत्र दे दिया। सांप ने मंत्र पाकर गुरु को प्रणाम करके पूछा, ठाकुर, साधना कैसे करूं, बताइए। गुरु ने कहा, इसी मंत्र का जप कर और किसी की भी हिंसा मत कर। ब्रह्मचारी ने जाते समय कहा, मैं फिर आऊंगा। इसी प्रकार कुछ दिन चले गए। चरवाहों ने देखा कि सांप तो अब काटने नहीं आता, ढेला मारते हैं तब भी क्रोध नहीं करता, केचुए जैसा हो गया है। एक दिन एक चरवाहे ने उसके पास जाकर उसे पूंछ से पकड़कर धरती पर पटक पटक कर मारा। सांप के मुख से रक्त निकलने लगा और वहां बेहोश हो गया। न हिलता है न डुलता है। चरवाहों ने सोचा कि सांप मर गया है। यही सोचकर वे सब लोग चले गए। बड़ी रात गए सांप को होश आया। वह धीरे धीरे अति कष्ट से अपने बिल में चला गया। शरीर चूर चूर हो गया था, हिलने की शक्ति नहीं रही। कई दिनों पश्चात जब शरीर कंकाल सा हो गया, तब बाहर आहार की चेष्टा में रात को एक बार चरने के लिए आता, भय से दिन के समय नहीं आता था। मंत्र लेने की अवधि से हिंसा नहीं करता था। धरती पर गिरे पत्ते, वृक्ष से गिरे फल खाकर प्राण रक्षा करता। प्रायः एक वर्ष के बाद ब्रह्मचारी उसी मार्ग से फिर आया। आते ही सांप की खोज की। चरवाहों ने बताया वह सांप तो मर गया है।
किंतु ब्रह्मचारी को उस बात पर विश्वास नहीं हुआ। वह जानता था, जो मंत्र उसने लिया है, उसका साधन हुए बिना देह त्याग नहीं होगा। खोजते खोजते उसी ओर उसको दिए हुए नाम से पुकारने लगा। वह गुरुदेव की आवाज़ सुनकर बिल से बाहर आया और खूब भक्तिपूर्वक प्रणाम किया। ब्रह्मचारी ने पूछा, तू कैसा है? वह बोला, जी अच्छा हूँ। ब्रह्मचारी ने पूछा, तू ऐसा दुर्बल कैसे हो गया? सांप बोला, ठाकुर, आपने आदेश दिया था, किसी की हिंसा मत करना। तभी पत्ते फल खाता हूँ, इसीलिए लगता है दुर्बल हो गया हूँ। उसका सत्वगुण हो गया था ना, तभी किसी के ऊपर क्रोध नहीं करता था। वह भूल ही गया था कि चरवाहों ने मार डालने का आयोजन किया था। ब्रह्मचारी ने कहा, केवल न खाने के कारण ऐसी अवस्था नहीं होती, अवश्य और कारण है, सोचकर देखो। सांप को याद आया कि चरवाहों ने घुमेटियां दी थी, वे तो अनजान हैं, मेरे मन की क्या अवस्था है वे नहीं जानते थे। मैं जो किसी को भी काटूंगा नहीं या किसी प्रकार का भी अनिष्ट नहीं करूंगा, कैसे वे जानेंगे? ब्रह्मचारी ने कहा, छी, तू तो इतना मूर्ख है कि अपनी रक्षा करना भी नहीं जानता। मैंने डंक मारने को ही मना किया था, फुतकारने के लिए तो नहीं। फुतकार करके उन्हें भय क्यों नहीं दिखाया? दुष्ट लोगों के निकट फुतकार करके भय दिखाना चाहिए, ताकि फिर हानि न करे। उनके ऊपर विष नहीं फेंकते, अनिष्ट नहीं करते। ईश्वर की सृष्टि में नाना प्रकार के जीव जंतु, पेड़ पौधे हैं। जानवरों के मध्य भले हैं, मंदे हैं। बाघ जैसे हिंसक जंतु हैं। वृक्षों के मध्य अमृत की न्यायी फल होते हैं, ऐसे हैं, और फिर विष फल भी हैं। उसी प्रकार मनुष्यों के मध्य भला है, मंदा भी है, असाधु भी है, संसारी जीव है और फिर भक्त भी है। जीव चार प्रकार के हैं: बद्ध जीव, मुमुक्षु जीव, मुक्त जीव और नित्य जीव। नित्य जीव जैसे नारद आदि, ये संसार में रहते हैं जीवों के मंगल के लिए, जीवों को शिक्षा देने के लिए। बद्ध जीव विषय में आसक्त हुए रहते हैं और भगवान को भूले रहते हैं, भूल कर भी भगवान का चिंतन नहीं करते। मुमुक्षु जीव मुक्त होने की इच्छा करते हैं, किंतु उनमें से कोई मुक्त हो पाते हैं, कोई नहीं हो पाते। मुक्त जीव जो संसार में कामिनी कांचन में आबद्ध नहीं है, जैसे साधु महात्मागण, जिनके मन में विषय बुद्धि नहीं और जो सर्वदा ही हरि पाद पद्म चिंतन करते हैं।
जैसे तालाब में जाल डला हुआ है। दो चार मछलियां इतनी सयानी हैं कि कभी भी जाल में नहीं गिरती। यह है नित्य जीव का उपमा स्थल। किंतु बहुत सी मछलियां जाल में पड़ ही जाती हैं। इनमें से कितनी ही भागने की चेष्टा करती हैं। ये मुमुक्षु जीव की उपमा है। किंतु सारी ही मछलियां भाग नहीं सकती। दो चार ही केवल ध्यांग ध्यांग करके जाल में से भाग जाती हैं। तब मछेरे कहते हैं, वहां देखो, एक तो बहुत ही बड़ी मछली भाग गई। यह है मुक्त जीव की उपमा। किंतु जो जाल में पड़ गई है, अधिकांश ही भाग नहीं सकती और भागने की चेष्टा भी नहीं करती, बल्कि जाल को मुख में दबाकर तालाब के कीचड़ के भीतर चुप करके मुख छिपाकर लेट जाती है। मन में सोचती है, अब और कोई भय नहीं, हम ठीक हैं। किंतु जानती नहीं कि मछेरा हड़ हड़ करके खींचकर जमीन पर रख देगा। ये ही है बद्ध जीव की उपमा। बद्ध जीव संसार के कामिनी कांचन में बद्ध हुए रहते हैं, हाथ पैर बंधे हुए रहते हैं और सोचते भी यही हैं कि संसार में इसी कामिनी कांचन से ही सुख मिलेगा और निर्भय रहते हैं, जानते नहीं कि उसमें ही मृत्यु होगी। बद्ध जीव मरता है, उसकी स्त्री कहती है, तुम तो चल दिए, मेरा क्या कर चले। और फिर ऐसी माया की प्रदीप में अधिक बत्ती जलने पर बद्ध जीव कहता है, तेल फूक जाएगा, बत्ती को कम कर दो। उधर मृत्युशैया पर लेटा हुआ है। बद्ध जीव ईश्वर चिंतन नहीं करता। यदि अवसर होता भी है तो भी फिर इधर उधर की फालतू गप्प लगाता है, नहीं तो वृथा कार्य करता है। पूछने पर कहता है, मैं चुप करके नहीं रह सकता, तभी घेरा बांध रहा हूं। शायद समय कटता न देखकर ताश खेलना आरंभ कर देता है। सभी स्तब्ध।